ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल पर मैं आपके लिए रोज़ नई नई वीडियो लेकर आती रहती हूँ। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे अद्भुत घास के चार अचूक उपायों के बारे में, जिससे आप कर सके हैं गणपति जी को प्रसन्न। जी हाँ दोस्तों, गणपति जी घर आने वाले हैं। गणेश चतुर्थी के दिन ऐसा कौन सा खास उपाय कर लिया जाए जिससे कि गणेश भगवान आप पर प्रसन्न हो जाएं। अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय लिखना मत भूलिएगा। चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। गणेश चतुर्थी के दिन यदि आप दुर्वा घास के कुछ अचूक उपाय आजमाती हैं तो आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाते हैं। गणेश चतुर्थी का त्यौहार पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाता है। हर साल गणपति बप्पा का स्वागत लोग पूरे श्रद्धा भाव से करते हैं। यह पर्व भादो महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इस साल गणेश चतुर्थी इकतीस अगस्त बुधवार के दिन मनाया जाएगा। इस दिन लोगों में बेसब्री से इंतजार होता है। यह पर्व गणपति बप्पा को समर्पित होता है और इसमें लोग अलग अलग तरीके से गणपति को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। ये त्यौहार इस साल बुधवार के दिन पड़ेगा, इसलिए इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाएगा। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति गणपति पूजन में दुर्वा घास चढ़ाता है उसे विशेष फलों की प्राप्ति होती है। इस साल गणपति पूजन में आप दुर्वा घास के कुछ उपायों से अपनी किस्मत बदल सकते हैं। तो जानते हैं दोस्तों उन उपायों के लिए। धन लाभ के लिए दुर्वा का एक खास उपाय। यदि आप घर को धन धान्य से भरना चाहते हैं तो गणेश चतुर्थी के दिन इक्कीस दुर्वा को मिलाकर एक लाल धागे या कलावे में बांधें। इसे गणपति जी की प्रतिमा के पास रखें। यदि आप घर में गणपति स्थापित कर रहे हैं तो इसे बंधे हुए दुर्वा से गणपति की प्रतिमा से नियत नियमित रूप से जल छिड़कें। आपके घर में अवश्य ही धन वर्षा के योग बन जाएंगे। इक्कीस दुर्वा के साथ हल्दी की एक गांठ लें और इसे पीले कपड़े में बांधकर घर की तिजोरी में रख दें। इसे इक्कीस दिन तक रखें और फिर किसी पवित्र नदी में इसको बहा दें। आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। अगर आप विवाह ना होने से परेशान हैं, शीघ्र विवाह के लिए कोई उपाय करना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए। यदि आपके विवाह में बाधाएं आ रही हैं तो गणेश चतुर्थी के दिन से हर बुधवार को गणेश जी को इक्कीस दुर्वा चढ़ाएं। यदि लड़के की शादी में अड़चनें आ रही हैं तो ये उपाय लड़के की माँ को करने हैं। ये उपाय आप लगातार इक्कीस बुधवार तक करें, जल्दी ही शादी के योग बन जाएंगे। गृह क्लेश दूर करने के लिए दुर्वा का ये उपाय आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। यदि आपके घर में बिना वजह लड़ाई झगड़े होते हैं तो आप गणेश चतुर्थी से हर बुधवार के दिन गाय को हरी घास खिलाएं। बुधवार तक ये उपाय आजमाएं, आपके घर से लड़ाई झगड़े दूर होंगे और आपसी प्रेम बढ़ने लगेगा।
पति पत्नी के बीच झगड़ों से बचने के लिए भी दुर्वा का उपाय बहुत ही उपयुक्त होता है। यदि पति पत्नी के बीच बिना वजह झगड़े होते हैं तो दोनों मिलकर गणेश चतुर्थी के दिन गणपति पूजन करने के साथ जोड़े में दुर्वा घास अर्पित करें। ध्यान रखें, दुर्वा हमेशा जोड़े में या ग्यारह और इक्कीस की संख्या में चढ़ाई जाती है। गणपति को दुर्गा दुर्वा घास चढ़ाने के नियम। जब भी आप गणपति जी को दुर्वा घास चढ़ाएं तो ध्यान रखें, पूजा में दुर्वा का जोड़ा बनाकर ही गणपति जी को चढ़ाएं। दुर्वा चढ़ाने के लिए किसी साफ जगह से ही दुर्वा घास तोड़ें। कभी भी किसी नाली या अन्य गंदे स्थान से तोड़ी हुई दुर्वा घास गणपति जी को नहीं चढ़ानी चाहिए। दुर्वा चढ़ाते समय गणपति के ग्यारह मंत्रों का जाप तो अवश्य ही करना चाहिए। ओम गण गणपतये नमः, ओम गणाधिपाय नमः, ओम उमापुत्राय नमः, ओम विघ्ननाशाय नमः, ओम विनायकाय नमः, ओम ईशपुत्राय नमः, ओम सर्वसिद्धि प्रदाय नमः, ओम एकदंताय नमः, ओम इभवक्रत्राय नमः, ओम मूषकवाहनाय नमः, ओम कुमार गुरुवे नमः। इन मंत्रों का जाप करने से आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। गणपति महाराज आपके हर इच्छा को पूर्ण करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय लिखना मत भूलेगा। ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों।